नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में हम लोग Jharkhand GK के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न को करने वाले हैं जो परीक्षा के लिए आपके इम्पोर्टेंट है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। वीडियो के साथ आप अंत तक बने रहिएगा ताकि आपका कोई भी प्रश्न जो है छूटे ना और आप एग्जाम में आराम से कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं पहला प्रश्न से। तो देखिए पहला प्रश्न क्या है, झारखंड में पहली बार जनगणना किस वर्ष हुई थी? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। झारखंड में पहली बार जनगणना सन अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुई थी। ये सिर्फ झारखंड में नहीं पूरे भारत में जो जनगणना हुई थी सर्वप्रथम अठारह सौ बहत्तर में हुई थी। उसके बाद सेकेंड बार में कब हुआ, तो ये हुआ था अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में, उसके बाद अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, और तब से ये क्या हो गया, प्रत्येक दस वर्ष में एक बार जनगणना होती है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, सन अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। ये आपको ध्यान रखना है। पूछा जाता है कि जनगणना प्रत्येक वर्ष कितने वर्ष में एक बार होता है, तो प्रत्येक दस वर्ष में एक बार जनगणना होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, झारखंड में कितने प्रतिशत खनिज संचित है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी तिहत्तर प्रतिशत। झारखंड में तिहत्तर प्रतिशत खनिज संचित है। अगला प्रश्न है, झारखंड के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो देखिए झारखंड के पहले मुख्यमंत्री जो थे ये थे बाबूलाल मरांडी। जब झारखंड हमारा बिहार से अलग हुआ था उस टाइम फर्स्ट टाइम जो मुख्यमंत्री बने थे बाबूलाल मरांडी बने थे। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी बाबूलाल मरांडी। देखिए यदि मुख्यमंत्री की बात उठाए तो हम बता दें आपको कि अभी तक झारखंड में टोटल छः ऐसे व्यक्ति हैं जो झारखंड के मुख्यमंत्री बन चुके हैं, जिसमें से बाबूलाल मरांडी हैं, अर्जुन मुंडा हैं, मधु कोड़ा, शिबू सोरेन, हेमंत सोरेन और रघुवर दास। ये छः व्यक्ति झारखंड के मुख्यमंत्री बन चुके हैं। अगर यदि आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि कौन से व्यक्ति जो हैं निर्दलीय से चुनाव लड़के चुनाव जीत के और मुख्यमंत्री बने थे, तो ये बने थे मधु कोड़ा। निर्दलीय से चुनाव जीत करके इनको मुख्यमंत्री बनाया गया था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न पे हम लोग चलते हैं। Jharkhand tourist home stay scheme की शुरुआत कब हुई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी दो हज़ार नौ में। Jharkhand tourist home stay scheme की शुरुआत सन दो हज़ार नौ में हुई थी। अगला प्रश्न है, झारखंड में कितने जिले हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चौबीस जिले। झारखंड में टोटल चौबीस जिले हैं। लेकिन एक प्रश्न पूछा जाता है कि जब झारखंड अलग हुआ था बिहार से उस टाइम झारखंड के टोटल कितने जिले थे? तो उस टाइम झारखंड के टोटल अठारह जिले थे और बाद में ये छः जिले जो है इनको बनाया गया है। ठीक है, तो ये दोनों प्रश्न को याद रखना है कि स्टार्टिंग में चौबीस जिले, बाद में छः जिले बढ़े, तो अभी वर्तमान में चौबीस जिले झारखंड के हैं।
अगला प्रश्न देखिए, झारखंड में कितने सदन हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ये एक सदन। झारखंड जो है एक सदनीय है, यानी कि झारखंड में एक सदन है। अगला प्रश्न देखिए, झारखंड राज्य का आकार किसके समान है? तो झारखंड राज्य का जो आकार है, जो उसका फिगर जो बनता है मैप में, वो किस तरह का बनता है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ये चतुर्भुज आकार के। झारखंड राज्य का जो आकार है ये चतुर्भुज आकार का है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य का राजकीय पशु कौन सा है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आप इसको इजी भी कह सकते हैं कि इसका आंसर हर किसी को पता है। तो देखिए, झारखंड राज्य का राजकीय पशु जो है हाथी है और इसी से संबंधित आपको पूछा जा सकता है कि झारखंड राज्य का राजकीय फूल कौन सा है, पुष्प कौन सा है, तो पलाश का फूल है। झारखंड राज्य का राजकीय पक्षी कौन सा है, तो झारखंड राज्य का राजकीय पक्षी जो है कोयल है। दोस्तों वीडियो यदि आपको पसंद आ रहा है तो आप एक लाइक कर दीजिए और इस तरह के वीडियो हम लेकर के आते रहते हैं। तो यदि आप परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, gk का रिवाइज करना चाहते हैं, Jharkhand GK का या फिर central government gk का, किसी भी तरह का gk हम इसमें लेकर के आते हैं, तो आगामी वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें आपको फ़ायदा होने वाली है। कोई भी यदि vacancy निकलता है तो उसका भी वीडियो हम लेकर के आते हैं। उम्मीद करता हूँ आप हमारे चैनल को subscribe कर लिए होंगे, नहीं किए हैं तो अभी कर लीजिए। अगला प्रश्न पे हम लोग चलते हैं, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था? तो सही उत्तर हो जाएगा 15 नवंबर 2000 ईस्वी को। झारखंड राज्य का गठन 15 नवंबर 2000 ईस्वी को हुआ था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, झारखंड के मुख्यमंत्री ग्राम सेतु किस वर्ष शुरू की गई थी? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ये 2001 ईस्वी में। झारखंड में मुख्यमंत्री ग्राम सेतु सन 2001 ईस्वी में शुरू की गई थी। अगला प्रश्न है, झारखंड क्षेत्र स्वागत परिषद का गठन कब हुआ था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ये 9 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को। झारखंड क्षेत्र स्वागत परिषद का गठन 9 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को किया गया था। अगला प्रश्न है, झारखंड में कितने जनजातीय समूह हैं? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। झारखंड में कितने जनजातीय समूह हैं? तो कितने जनजातीय समूह हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा बत्तीस। झारखंड में कुल बत्तीस जनजातीय समूह है। ये बार बार रिपीट करता है क्वेश्चन किसी भी तरह की परीक्षा में हो, चाहे झारखंड POLICE हुआ हो, झारखंड दरोगा हुआ हो, सचिवालय हुआ हो, किसी भी तरह की जो परीक्षा हुई है उसमें ये प्रश्न बहुत बहुत बार जो है रिपीट किए हैं, तो आपको ये ध्यान में रखना है। झारखंड में टोटल जनजातीय समूह जो है बत्तीस हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, झारखंड में कितने विश्वविद्यालय हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जानना चाहिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी सात। झारखंड में सात जो है विश्वविद्यालय हैं। अगर यदि आपको नाम पता है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में आइए और सातों विश्वविद्यालय का नाम यहाँ पे कमेंट कीजिए, देखते हैं कितने लोग सही कमेंट कर पाते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, झारखंड में मिट्टी के कितने प्रकार हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए झारखंड में जो मिट्टी के प्रकार हैं ये है छः।
ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए झारखंड के मिट्टी कितने के कितने प्रकार के हैं, छः प्रकार जो है, इसके ऊपर हमने एक वीडियो बना रखा है पूरा डिटेल में, आप वहाँ पर जाइए, हमारे चैनल में आप सर्च मार सकते हैं झारखंड की मिट्टी, ठीक है, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो आप हमारे चैनल में सर्च मारिए और वहाँ से वीडियो देख सकते हैं ये डिटेल में। ऐसा आप हमने उसमें समझाया कि आप कभी भूलेंगे नहीं छः मिट्टियों के बारे में डिटेल में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप वहाँ पर जा कर के देख लेंगे। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, झारखंड किस राज्य से कट करके बना है? आंसर सबको पता है, बिहार से कट करके बना है। यहाँ पर हम आपको एक बात और बता देते हैं कि बहुत बार ऐसा प्रश्न पूछा गया है कि झारखंड के पड़ोसी राज्यों के बारे में चार ऑप्शन रहते हैं, इसमें से कौन सा नहीं है। तो हम आपको बता देते हैं कि झारखंड के जो पड़ोसी राज्य हैं ना, टोटल पांच पड़ोसी राज्य हैं और पांचों के हम नाम बता दे रहे हैं ताकि आपके परीक्षा में अगर यदि ऐसा प्रश्न आ जाए तो आप उसको आसानी से कर सकते हैं। तो देखिए झारखंड के जो पड़ोसी राज्य हैं, पहला बिहार है, उड़ीसा भी है, पश्चिम बंगाल भी है, छत्तीसगढ़ है और उत्तर प्रदेश है। ये आपको दो और याद रखना है, बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश, ये पांच राज्य झारखंड के पड़ोसी राज्य हैं। इसी से संबंधित एक प्रश्न और पूछा जाता है कि झारखंड का कौन सा जिला जिसका बॉर्डर जो है उत्तर प्रदेश के साथ में लगता है? तो देखिए झारखंड का एकमात्र ऐसा जिला जिसका बॉर्डर लगता है उत्तर प्रदेश के साथ, ये है गढ़वा जिला, ठीक है। गढ़वा जिला का सीमा जो है उत्तर प्रदेश के साथ में लगता है। तो ये भी प्रश्न आप याद रख सकते हैं। और एक इम्पोर्टेंट प्रश्न हम आपको और बता देते हैं, एक प्रश्न जनरली आता है कि झारखंड के कौन सा जिला से गंगा नदी होकर के बहती है, ठीक है। गंगा नदी आपको पता है कि कौन सा जिला से होकर के बहती है? तो देखिए गंगा नदी झारखंड के एकमात्र जिला साहिबगंज जो है, ठीक है, यहाँ से होकर के गुजरती है थोड़ा सा कोना में। तो झारखंड में भी गंगा बहती है, ऐसा नहीं कि सिर्फ बिहार उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, इतना ही प्रश्न हम लेकर के आए थे। देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल gk with rk को, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को subscribe कर लीजिएगा। धन्यवाद।